सभी का स्वागत करता हूं एक बार फिर से Unacademy पे। तो my dear future IAS officers, today we are going to discuss another important topic, Buddhist architecture. ठीक है, तो ये पार्ट वन है। पार्ट वन में हम कुछ चीज़ों पे डिस्कस करेंगे, एक पार्ट कंप्लीट करेंगे। पार्ट टू इसका जो आएगा वो शायद कल ही है, हाँ कल है, और कल मैं Buddhist Architecture फिनिश करूंगा। ठीक है, तो इसमें कुछ और भी चीज़ें मैं डिटेल आपके साथ में शेयर करूंगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। ठीक है, देखो बच्चों, यहाँ पे अभी तो सबसे पहले आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप में से जो भी बच्चे दिल्ली में रहते हैं, अगर वो offline टेस्ट देना चाहते हैं ऑल इंडिया प्री, ठीक है, तो याद रखेंगे offline टेस्ट ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल 2022 को जीएस पेपर सुबह साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह और C SAT twelve thirty to two thirty जो आपकी टाइमिंग होती है। ठीक है, और देखेंगे आप ये ओल्ड राजेंद्र नगर, ठीक है, मुखर्जी नगर में होगा, और DEEPAK1 कोड यूज करना है आपको रजिस्ट्रेशन के लिए। ठीक है, इससे आप फ्री में रजिस्टर कर पाओगे। क्लियर है? तो आप में से जिन बच्चों को जाना चाह होगा वो जा सकते हैं। इसके अलावा देखें बच्चों, Unacademy लाइट Subscription आपके पास अवेलेबल है, आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको डिटेल्स लिखी हुई है। ठीक है, इसमें आपको 28 टेस्ट मिलते हैं, इसमें आपको 56 मिलते हैं, इसमें 20 G S 8 C SAT, इसमें 40 जी एस और 16 सी सेट के टेस्ट मिलते हैं। यहाँ पे प्राइस लिखी हुई है। तो अभी ह्यूज डिस्काउंट चल रहा है, आपको कोड यूज करना है ये DEEPAK1, ठीक है, और DEEPAK1 कोड यूज करने पे आपको ह्यूज डिस्काउंट का आप लाभ उठा सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा UPSC CSE मेगा कॉम्बैट भी है इस संडे को सेवनटीन अप्रैल परसों सुबह ग्यारह बजे आपको पार्टिसिपेट करना है। ईस्टर स्पेशल ऑफर में तीन तीन महीने का एक्सटेंशन है, एटीन और ट्वेल्थ मंथ के कोर्स के साथ में, ट्वेंटी फोर थर्टी सिक्स मंथ के कोर्स के साथ में सिक्स मंथ का एक्सटेंशन आपको अवेलेबल है। ठीक है, तो देखेंगे बच्चों, इसके अलावा प्लस के कोर्स में और आइकॉनिक के कोर्स में आप कोड यूज करके DEEPAK1 टेन परसेंट डिस्काउंट और मेरी पर्सनल मेंटरशिप अवेल कर सकते हैं। ठीक है, सेम आप ऑप्शनल सब्जेक्ट में भी आप DEEPAK1 कोड पे टेन परसेंट डिस्काउंट पा सकते हो। अगर आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट हिस्ट्री है तो I am going to guide you, आपकी कॉपी चेकिंग से लेकर सारी गाइडेंस मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। इसके अलावा देखेंगे विथ जीरो परसेंट ई एम आई, अगर आप चाहते हैं फोर थाउजेंड के आसपास में सब्सक्राइब फी मंथली पे करके Unacademy का Subscription अवेल करना, तो ये बेनिफिट आपको यहाँ से अवेलेबल होता है, तो आप इसको अवेल कर सकते हो। ठीक है, इसके अलावा देखेंगे बच्चों, टॉपिक स्टार्ट करते हैं। And today we are going to discuss another important topic, Buddhist architecture. ठीक है, लेकिन आज कुछ स्पेशल भी आपके लिए है। आज मैं सेशन के लास्ट में आपको सारनाथ की कुछ ऐसी चीजें बताऊंगा जो करंट की हैं और जो पेपर में पूछा जा सकता है, और काफी यूनिक पार्ट है, ये एनसीईआरटी में नहीं मिलेगा। एनसीईआरटी के अलावा अगर आप सर्च भी करोगे सारनाथ के बारे में स्पेसिफिक तो नहीं, लेकिन जो आपके टॉपिक से रिलेटेड इंपॉर्टेंट है वो सारी चीजें मैं आप, आज आपको नोट कराऊंगा। तीन चार पांच पॉइंट ऐसे हैं जो आपको सारनाथ के बारे में जानने चाहिए। क्लियर है?
जी वॉइस क्लियर है, अभी तो कोई इशू नहीं है, ठीक है जी, थैंक यू सो मच। तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो इस सफ़र को और आगे लेके चलते हैं। तो अगर आप बुद्धिस्ट इस आर्किटेक्चर की बात करेंगे तो सबसे पहले इन सब चीज़ों पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। लेकिन जैसा कि मुझे लगता है कि आपका लेवल काफ़ी अच्छा है तो कुछ चीज़ों पे डिस्कशन करना भी जरूरी है। बेसिकली हम आर्किटेक्चर पढ़ तो रहे हैं, लेकिन आर्किटेक्चर आखिर है क्या, और दूसरी बात ये आर्किटेक्चर लोग क्यों डेवलप करते थे, इसके पीछे की इंपॉर्टेंस क्या है। तो क्या मैं कह सकता हूं कि अगर आपको आर्किटेक्चर मालूम होगा, ठीक है, मान लीजिए मुझे आर्किटेक्चर मालूम है पर्टिकुलर किसी टाइम पीरियड का, तो क्या मैं उस आर्किटेक्चर को देखकर उसकी फिलॉसफी का पता कर सकता हूं? बताएं, क्या मैं उस आर्किटेक्चर को देखकर, ठीक है, हाँ, फिलॉसफी को पता कर सकता हूं? जी बेटा, एक्चुअल में क्या है कि जो भी आर्किटेक्चर हम पढ़ते हैं, ठीक है, अगर हिंदी मीडियम के बच्चे इसमें होंगे तो इसको हम कहते हैं स्थापत्य, ठीक है। तो जब भी हम स्थापत्य कला की बात करते हैं, जब भी हम आर्किटेक्चर की बात करते हैं, तो हम उस समय काल के फिलॉसफी को समझ पाते हैं। Like let me give you the example, हमने अभी केव्स पढ़ा था लास्ट लेक्चर में जैनिज्म में, तो क्या हमने देखा कि जैन में हमने देखा कि चैत्य और विहार केव होते थे, फिर हमने देखा जैन टेम्पल में तीर्थंकर होते थे और हिंदू टेम्पल में भगवान होते थे। तो एक एक फिलॉसफी पता चले कि जो इंपॉर्टेंस हिंदुओं में ईश्वर के लिए है, गॉड के लिए है, वही इंपॉर्टेंस जैन में तीर्थंकर के लिए है। तो एक अगेन पार्ट हम ये भी जोड़ सकते हैं और ऐसा कह सकते हैं कि जैसे हिंदू में गॉड हुए वैसे ही जैन में तीर्थंकर हुए। क्लियर है? और दोनों की बराबर जगह है। तो हिंदुओं में ईश्वर की जगह और इस जो जैन के ईश्वर हैं उनको माना गया क्या, तीर्थंकर के रूप में स्वीकार किया गया। तीर्थंकर को उन्होंने अपना देवता, अपना ईश्वर, अपना भगवान माना। तो क्या ये हमें एक फिलॉसफी पता चलती है? ठीक है, बताइए। यस, इस फिलॉसफी के साथ में, फिलॉसफी के साथ में क्या हमें उसकी पॉलिटिक्स पता चलती है? उस समय की पॉलिटी का नॉलेज होता है, ठीक है, हमें उस समय की सोसाइटी का नॉलेज होता है, बताएं, ठीक है, और हमें उस समय की इकोनॉमी का नॉलेज होता है।
ठीक है, बताएं। पॉलिटी का नॉलेज मतलब जैसे समटाइम आप देखेंगे कि कुछ आर्किटेक्चर को राजा बनवाते हैं, जैसे अशोक के पिलर्स, तो हमें पता चलता है अशोक ने अपने पिलर्स में बहुत सारी चीजें लिखी हैं, अपने आदेश लिखे हैं, अपने धर्म को लिखा है, तो हमें एक हिसाब से मॉरल कोड ऑफ कंडक्ट, धर्म की जानकारी मिलती है, तो एक पॉलिटिक्स के बारे में पता चलता है। दूसरा सोसाइटी पता चलती है। जैसे आप देखेंगे जो केप्स होते थे दो टाइप के बनाए जाते थे, चैत्य और बिहार। ठीक है, जो चैत्य केव होते थे, ठीक है, वो होते थे वर्शिप पर्पज के लिए, और बिहार होते थे किसके लिए, आ, क्या कहते हैं उसको, रेजिडेंशियल पर्पज के लिए, रुकने के लिए। तो जो चैत्य और बिहारा हैं, ये जो दो टाइप के केप्स बनाए जाते थे, उसमें मोस्ट ऑफ द केप्स जो थे उस समय ट्रेड रूट पे थे। ट्रेड रूट पे जो केप डेवलप होते थे तो बोले थे ट्रेड रूट पे किसका आना जाना ज्यादा होगा, व्यापारियों का। और व्यापारियों का आना जाना होगा तो व्यापारियों ने अपने कमाई गई आय से कुछ पार्ट मॉन्क्स के लिए क्या किया, डोनेट किया, और इसीलिए उन्होंने अपने व्यापारिक मार्ग पे बिहार बनाए, ट्रेड रूट्स पे बिहार का डेवलपमेंट किया, जिसमें मॉन्क्स भी एक जगह से दूसरी जगह जाते समय रेजिडेंशियल पर्पज के लिए यूज करते थे, sometime traders also use for the residential purpose. तो इस तरीके से अगर हम देखेंगे आर्किटेक्चर अपने आप में एक विरासत है, एक आइडेंटिटी है, ठीक है, हमें इसको प्रोटेक्ट करना चाहिए, ठीक है, और हमें इसको प्रिजर्व करना, प्रोटेक्ट करना चाहिए, क्योंकि ये हमारी एक आइडेंटिटी है। अगर आप ताजमहल नहीं होता तो हमारी आइडेंटिटी क्राइसिस होती है एक हिसाब से, तो हमारी सॉफ्ट पावर आइडेंटिटी है, ठीक है। आप बाहर जाओगे लोग बोलते हैं अरे हाँ आप वहां से आए हो, बुद्धिज्म जहां पे था, अरे आप वहीं से आए हो जहां पे रामायण महाभारत की स्टोरी, भगवान राम, ठीक है, अरे आप वहीं से आए हैं क्या, ठीक है, जहां पे स्वामी विवेकानंद थे, ठीक है। तो एक हिसाब से क्या विवेकानंद का कॉन्सेप्ट, लिटरेचर का कॉन्सेप्ट, ठीक है, ये सब क्या करता है, हमें डेवलप करता है, ठीक है, हमारी आइडेंटिटी को लोगों को बताता है, क्लियर है, जिसका हम आईआर में यूज भी करते हैं। तो इसीलिए आर्किटेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब जो आर्किटेक्चर आप पढ़ोगे ना उसको उसी दिमाग से लेके पढ़ना, ठीक है, कि उस टाइम की चीजें क्या थी। तो Buddhist Architecture के तीन पार्ट काफी इंपॉर्टेंट है। एक पार्ट है बिहार, एक पार्ट है चैत्य और एक पार्ट है स्तूपा, ठीक है। तो याद रखेंगे बिहारा मतलब मॉनेस्ट्रीज, ठीक है, फॉर रेजिडेंशियल पर्पज, ठीक है। हाँ, ये किसके लिए यूज होता था, रेजिडेंशियल पर्पज के लिए। और अगर आप चैत्य की बात करेंगे तो वर्शिप पर्पज के लिए यूज होता था, क्योंकि ये क्या था, प्रेयर हॉल था, ठीक है। और स्तूपा जो था ये प्लेस ऑफ वर्शिप था।
ठीक है, प्लेस ऑफ वर्शिप था। तो स्टूपा हम देखेंगे टुमारो, मतलब कल की क्लास में, क्योंकि पूरा स्टूपा एक क्लास लेगा। ठीक है, आज की क्लास में हम चैत्या विहारा देखेंगे। ठीक है, और एक बार हमने ये कवर कर लिया, उसके बाद मैंने आपको बोला है कि in the last of the lecture I am going to tell you some unique point about the Sarnath. मैं आपको सारनाथ के बारे में बहुत से यूनिक पॉइंट बताने वाला हूं जो इस बार प्रीलिम्स के एग्जाम में इंपॉर्टेंट होंगे। ठीक है, तो चलो आगे चलते हैं, देखते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं चैत्य की। ठीक है बच्चों, शब्द से आपको पता चल गया होगा चैत्य है मतलब ये किसके लिए होता था, वर्शिप के लिए होता था। तो मुझे बताएंगे आखिर गौतम बुद्ध तो ईश्वर थे नहीं, तो वर्शिप क्यों की गई? गौतम बुद्ध ईश्वर नहीं थे, वर्शिप क्यों की गई? गौतम बुद्ध ने खुद बोला था कि मुझे आप भगवान मत मानना, तो बाद में लोगों ने माना, लेकिन फिर भी उनकी वर्शिपिंग या चैत्य की नीड क्यों पड़ी? तो 483 बीसी में व्हेन गौतम बुद्धा डाइड, ठीक है, तो गौतम बुद्ध ने खुद बोला था कि मैं ईश्वर नहीं हूं, मुझे ईश्वर के रूप में मत मानना, ठीक है, और मेरी पूजा मत करना। बट स्टिल लोगों को लगा कि अगर गौतम बुद्ध नहीं है, ठीक है, तो इस धर्म को आगे कैसे बढ़ाया जाए। तो इस धर्म को आगे बढ़ाने के लिए दो चीजों का सहारा लिया गया। पहला सहारा लिया गया लिटरेचर का, ठीक है, लिटरेचर का, जिसमें आपने देखा होगा सूत्र पिटक, विनय पिटक आए थे, इनका कंपाइलेशन हुआ था, ठीक है। और दूसरा सहारा लिया गया था आर्किटेक्चर का, ठीक है। और आर्किटेक्चर में my dear future IAS officers, ये जो आर्किटेक्चर है, ठीक है, इसमें अगर हम देखते हैं तो आप स्तूप का सहारा लिया गया, ठीक है। स्तूप मतलब गौतम बुद्ध नहीं है, लेकिन नहीं है फिर भी उनको अमर रखना है, हमारे बीच में रखना है। तो गौतम बुद्ध के जो रिमेन्स थे उन पे स्तूपा बनाए गए। गौतम बुद्ध ने जो यूटेंसिल्स यूज किए थे, जो टूल्स यूज किए थे, ठीक है, जैसे उनकी जो स्लीपर्स खड़ाव जो होती थी, ठीक है, गौतम बुद्ध के जो बाकी बर्तन थे जिसमें वो खाना खाते थे, उन सभी के ऊपर क्या बनाया गया, स्तूप बनाया गया, ठीक है। उनकी जो रिमेन्स थे, अस्थियां थी, उनको कई भागों में बांट के कई प्रकार की कई जगह स्तूप बनाए गए, आठ महास्तूप बनते हैं। तो ये तो हम देखेंगे कल के लेक्चर में, लेकिन ये दो चीजों का सहारा लिया गया। लेकिन अब बात आती है कि सर लिटरेचर और स्तूपा तो समझ में आ गया, लेकिन स्टिल वेरी कंफ्यूजिंग कि भाई चैत्य कहां से आया। तो बेटा मैं अगर एक चीज बता दूं आपको, आज के बाद अगर आपको कभी चैत्य में डाउट हो तो चैत्य वर्शिप पर्पज जो पढ़ा है ना, बुद्धिज्म में आकर इसकी डेफिनेशन बदल जाती है।
बुद्धिज्म में आकर यह डेफिनेशन बदल जाती है कि जितने भी मन्नत वाले स्तूपा है, मतलब वो स्तूप जहां पे आप जाओगे आपकी मन्नत पूरी होगी, उनका निवास स्थान गुफाओं में रखा गया है। आखिर आप जरा देखोगे कि हिंदू धर्म में जितने भी मन्नत वाले मंदिर हैं, आखिर वो मंदिर पहाड़ों पे, चोटियों में, गुफाओं में क्यों है? ठीक है, ये आप सर्च करो, इसका आंसर मैं दूंगा बाद में, लेकिन पहले आपको सर्च करना है। सेम एक फिलोसफी है कि उस समय जितने भी चैत्य बनाए गए उन सभी चैत्य में एक श्राइन सेल्स बनाए गए। ठीक है, मतलब गुफा बना दी गई, गुफा में आप जाएंगे, एक श्राइन सेल होगा, वहां पे वोटिव स्तूपा होगा, मतलब जहां पे आपकी मन्नत पूरी होगी। ठीक है, तो एक हिसाब से जितने भी चैत्य होते थे बुद्धिज्म में, उन चैत्य के अंडर में, मान लीजिए ये एक चैत्य है, ठीक है, ये, और आप यहां से इंटर हो रहे हो, ठीक है, तो आप यहां से इंटर हो गए तो यहां पे स्तूपा बनाया जाता था। ठीक है बेटा, यहां पे स्तूपा बनाया जाता था और यहां पे पिलर हॉल बनाए जाते थे। ठीक है, आपको यहीं से घूमकर वापस आना था और यहां पे खिड़की बनाई जाती थी, उस खिड़की को हम बोलते थे कीर्तिमुख। ठीक है, कीर्तिमुख, ये घोड़े की नाल की तरीके से होता था पूरा दरवाजा जो होता था ऐसे, तो इसे हम कीर्तिमुख कहते थे, कीर्तिमुख। ठीक है, हाँ, और लोग क्या करते थे, लोग यहां से इंटर हुए, ठीक है, स्तूप के दर्शन किए और परिक्रमा लेके वापस आ गए। तो एक हिसाब से ये क्या था, प्रदक्षिणा पथ टाइप का था और ओटिव स्तूप होते थे। तो याद रखेंगे जितने भी चैत्य हैं बुद्धिज्म में, उन सभी में स्तूप अंदर है और इसीलिए उसको चैत्य कहा जाता है बुद्धिज्म के according. The perfect definition of chaitya, prayer halls, ठीक है, क्योंकि वहां पे क्या है, स्तूप है, एक ओटिव स्तूप जहां पे मन्नत पूरी होगी, जहां पे मॉन्क्स रुकेंगे, प्रे करेंगे, वर्शिप करेंगे, अपनी मनोकामना पूरी करेंगे। और खासकर वो मॉन्क्स के लिए ही एलिजिबल था, आम नागरिकों की कोई मन्नत नहीं होती थी क्योंकि वो भगवान के रूप में माने नहीं जाते थे। और यहां पे मन्नत का मतलब क्या होता है कि आप अपने आ, क्या कहते हैं, कोड ऑफ कंडक्ट को फॉलो कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, उसके लिए आप इच्छा शक्ति मांगते थे, उसके लिए स्तूप होता था। ठीक है, हाँ, गेटिंग द पॉइंट। हाँ, अब वो स्तूप पे मैं बताऊंगा रिमेन्स पे क्यों। क्लियर? गौतम बुद्ध ने अभी तक निर्वाण नहीं मिलिया है, गौतम बुद्ध ने ज्ञान लिया है, गौतम बुद्ध ने निर्वाण लिया लेकिन मोक्ष नहीं लिया है। मतलब महापरिनिर्वाण जो हुआ है ना, वो कहते हैं, लेकिन वो हुआ नहीं है, उनका एक अवतार और आएगा। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। अलोंग विथ वर्शिपिंग प्लेस, ठीक है, इस वर्शिपिंग प्लेस के साथ में chaitya also held assembly for the purpose of discussion. कई बच्चे यहां पे डाउट खाते हैं, आपको मालूम है डाउट यहां पे क्या आता है? बहुत से स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि जो चैत्य है, ठीक है, क्लियर है, यहां पे केवल वर्शिप होती है, नहीं, यहां पे डिस्कशंस के हॉल भी हैं, ठीक है, और कई ऐसी केव्स मिली हुई हैं कि बाहर रेजिडेंशियल पर्पज है और अंदर चैत्य बने हुए हैं और गुफा एक है, क्योंकि चैत्य वो डिवीजन होता था जहां से स्तूप का वोटिव स्तूपा शुरू होते थे, ठीक है, और जहां रेजिडेंशियल पर्पस था वो होता था। तो बहुत से चैत्य में डिस्कशंस के लिए हॉल भी देखे गए हैं, तो याद रखेंगे उसमें ऐसा आ जाएगा तो आप कहीं ऐसा मत करिएगा क्यों केवल आपको कहां मिलेगा, बिहार में डिस्कशन पर्पज के लिए हॉल चैत्य में मिलेंगे, ठीक है, हाँ क्लियर है। They are part of the cave tradition, ठीक है, हाँ ये क्या थे, केव ट्रेडिशन के पार्ट थे, इनके जो फीचर्स थे आप देखेंगे रेक्टेंगुलर पिलर आपको मिलेंगे, चौकोर खंबे, ठीक है, सेमी सर्कुलर आप दिखेगा जो मैंने आपको बताया सेमी सर्कुलर, ठीक है, बीच में आपको स्टूपा दिखेगा, तो ये सारी चीजें दिखेंगी। उसके बाद हॉर्स शू शेप्ड का विंडो दिखेगा जिसे कीर्ति मुख बोला गया, जो मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। कीर्ति मुख ऐसा नहीं है कि केवल बुद्धिज्म में बोला जाता है, हिंदुइज्म में नहीं, हिंदुइज्म में बोला जाता है, लेकिन आप देखोगे तो बहुत से ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो सभी धर्मों के आपस में आकर एक जगह एक ही शब्द का प्रयोग होता है, ठीक है, हाँ, जैसे तीर्थंकर है तो तीर्थंकर नाम है, टाइटल पोस्ट है, लेकिन है तो ईश्वर, उनको भी ईश्वर ही बोला गया, गौतम बुद्ध को भी ईश्वर बोला गया, ठीक है, तो ईश्वर केवल हिंदू में होते ऐसा नहीं होगा, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, the chaitya in the Karla caves in Maharashtra have decorative human animal figures. तो जो चैत्य ये था कार्ले में, कार्ले केव्स में महाराष्ट्र में, वहां पे आप देखोगे decorative human and animal figures, note down in your copy, इन पे फीचर पे क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो किस चैत्य में आपको ह्यूमन और एनिमल फिगर देखने को मिलेंगे, तो उनमें से एक एग्जाम्पल आपको कार्ले लिखना पड़ेगा, ठीक है, कार्ले एक एग्जाम्पल उसमें से जिसके बारे में आपको लिखना पड़ेगा। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट आप देखेंगे, ठीक है, गुंटपल्ले आंध्र प्रदेश में एक अनअर्थ स्ट्रक्चर मिला है जहां पे आप देखोगे स्टूपा, बिहारा, ठीक है, के and caves at one place, एक ही जगह पे स्तूप भी मिला हुआ है, बिहार मिला हुआ है। कौन से स्तूप? केव्स में, मतलब चैत्य, ठीक है। इसके साथ साथ वहां पे बुद्धा की लाइफ, जातक टेल्स, जातक स्टो, जातक स्टोरी आपने सुना होगा गौतम बुद्ध के जन्मों के बारे में, ठीक है, बताएं, क्लियर है? हम्म, नहीं ऐसा नहीं होता था कि आ, आप कह सकते हैं कि केवल डाउट के लिए होता था, डाउट क्लियरिंग सेशन होता था, एक रिचुअल होता था, ठीक है। हाँ मैं अभी बताऊंगा आगे, ठीक है। एग्जिस्टिंग आर्किटेक्चरल स्किल्स, ठीक है, और आप देखेंगे एग्जाम्पलीफाइड these structures, ठीक है, तो इन स्ट्रक्चर्स को काफी सुंदर बनाया गया है, ठीक है। आंध्र प्रदेश की साइट आपको बस याद रखनी, घंटापल्ली, ठीक है। तो क्या अगर क्वेश्चन में आता है आंध्र प्रदेश में आपको बुद्धिज्म स्टूपा चैत्य बिहार दिखेगा तो मिलेगा, और ये करंट का टॉपिक इसको ऐड कर लेना, ठीक है। हाँ मतलब करंट का क्या पुराना टॉपिक है, लेकिन अभी हाईलाइट में बहुत था, ठीक है, ऐसा नहीं कि अभी करंट में इसको डिस्कवर किया गया है। The elaborate carving of Chaitya in Ajanta and Ellora caves provide the evidence of the influential patronage to Buddhism. अब अगर आप अजंता और एलोरा केव्स की बात करोगे तो आपको ऐसा फील होगा कि उस समय बुद्धिज्म के जो फॉलोअर्स थे, काफी बुद्धिज्म काफी इंफ्लुएंशियल था। बहुत बड़े बड़े लोग, रिच क्लास के लोग, बड़े बड़े मर्चेंट ट्रेडर्स, वो भी फॉलो करते थे किसको? बुद्धिज्म को। दैट्स वाई बुद्धिज्म में चैत्य जो था उसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा थी। बिहार की बात करते हैं, बिहार बिहार एक ऐसा रॉक कट स्ट्रक्चर है जो रेजिडेंस पर्पज के लिए होता था, ठीक है। हाँ, और ये जो बनाए जाते थे स्क्वायर में या ऑब्लॉन्ग सेंट्रल हॉल होते थे, ठीक है, उसके किनारे किनारे सेल्स होते थे, वॉल्स होते थे। ये बेसिकली क्या था, बस रेजिडेंशियल पर्पज के लिए था, इसलिए यहाँ पे केवल आपको दो चीजें मिलेंगी, हॉल, ठीक है, और सेल्स। सेल्स मतलब ऐसे रूम मिलेंगे जहां पे लोग क्या करते थे, रुकते थे। तो दो अर्लीस्ट एग्जाम्पल जो है वेस्टर्न इंडिया में, भाजा, अजंता और कार्ले। अब आपको पता चला होगा कार्ले में दोनों मिलेंगे आपको, चैत्या भी और बिहारा भी, ठीक है। हाँ एक सेकेंड, चैत्य और बिहार दोनों कहां पे देखने को मिलेंगे बच्चों? आ, आपके कार्ले में, ठीक है। बाकी बा, बाकी जगह भी मिलेंगे आपको। और जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जहां से आज हम लोग ये टॉपिक स्टार्ट करेंगे, वो बराबर स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो बिहार में बराबर और आ, क्या कहते हैं, नागार्जुनी, ठीक है, ये कुछ ऐसे बिहार हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। खैर ये जो बिहार थे बच्चों, ये तो बनाए गए थे आजीविका के लिए, लेकिन बाद में वहां पे आपको बुद्धिज्म का डोमिनेंस देखने को मिलेगा अशोक के टाइम में, ठीक है। अशोक के टाइम में बुद्धिज्म का डोमिनेंस देखने को मिलेगा। जैसा कि आप देखेंगे बराबर केव्स, बराबर केव्स है कहां पे, तो मैं आपको बता दूं, ये बराबर केव्स जो है ये आपके जहानाबाद डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। हाँ, कहां पे मिलेगा आपको? जहानाबाद डिस्ट्रिक्ट, क्लियर है, बराबर हिल्स में बिहार में, ठीक है। ये रॉक कट होते थे। यहाँ पे दो फेमस केव्स है, लोमस ऋषि और सुदामा केव्स, ठीक है। लोमस ऋषि और सुदामा केव, यहाँ पे तो ईस्टर्न होगा ना, ठीक है, हाँ क्लियर है। लोमस ऋषि और सुदामा केव, ठीक है, लोमस ऋषि और सुदामा केव दो मिलेंगे, जिनका एक्सवेशन हुआ था कब, 250 बीसी में, 250 बीसी में अशोक और अशोक के ग्रैंडसन दशरथ ने मिलकर, ठीक है, इन बराबर केव्स को बनवाया था, ठीक है। These are the oldest rock cut architecture, ठीक है, oldest example of rock cut caves. चट्टानों को काटकर जो केव बनाए जाते थे उसका ओल्डेस्ट एग्जाम्पल आपको बराबर केव मिलेगा, ठीक है। हाँ, तो बराबर हिल में चार केव्स थे, ठीक है, जिनको मौर्यन पीरियड में बनाया गया था, रेन ऑफ अशोका और ग्रैंडसन दशरथ। फिर एक केव और बनाया गया था बाद में। तो देखेंगे सबसे पहले चार की बात करते हैं। ये जो चारों केव हैं इसमें सबसे पहले केव का नाम है सुदामा केव, दूसरा लोमस ऋषि केव, तीसरा करण चौपर केव और चौथा विश्व झोपड़ी केव, ठीक है। तो these are the four caves जो आपको मालूम होना चाहिए, सुदामा, लोमस ऋषि, करण चौपर और विश्व झोपड़ी। अब आपके दिमाग में आएगा कि सर इनके नाम तो कुछ ऐसे दिख रहे हैं जैसे हिंदुइज्म के हों, फिर ये बुद्धिज्म या आजीविका में कैसे जाएंगे। तो पहले ये जो केव्स बनाए गए थे ये आजीविका के लिए थे। आजीविका सेक्ट समझते हैं, आजीविका जो बिलीव करते हैं कि जो कुछ भी है सब डेस्टिनी, डेस्टिनी पे है, जो है सब नियति है, ठीक है, जो भी है सब नियति भी है, ठीक है। ये चारों केव्स बेटा, ठीक है, इन चारों केव में सबसे फेमस ये दो हैं, ठीक है, these are the very famous, ठीक है, हाँ, these are the very famous, Sudama cave और लोमस ऋषि केव। क्यों? क्योंकि इनके आर्किटेक्चर काफी डेवलप है। दूसरा, ये अर्लीस्ट एग्जांपल है रॉक कट आर्किटेक्चर के इंडिया में, ठीक है। और तीसरा, सुदामा और लोमस ऋषि में वुड इमिटेटिंग चैम्बर है, पीवाईक्यू, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ठीक है। किस केव में जो वुडन इमिटेटिंग चैम्बर्स हैं, मतलब लकड़ियों के बनाए गए चैम्बर बनाए गए हैं, जहां पे वॉल को इतना पॉलिश किया गया है कि जो वुडन स्ट्रक्चर है, आपने देखा होगा कभी काफी पॉलिश करते हैं वुडन को, तो समटाइम वो साइन करता है और आपकी हल्की सी एक आप देखोगे तो एक आप उसमें आपकी पिक्चर दिखाई देने लगेगी, एक झलक दिखाई देगी। तो इसको इतना अच्छे से पॉलिश किया गया, इतने अच्छे से इसको पॉलिश करके बनाया गया वुडन स्ट्रक्चर को, उस चैम्बर में आप जाओगे तो it looks like the Sheesh Mahal at that time, लोग ऐसा बोलते हैं। अभी भी आप जाओगे तो वहां पे आपको इसके रिमेन्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। हाँ, इट लुक्स लाइक द, ठीक है, it looks like the glass mirror, ठीक है, हाँ, गेटिंग द पॉइंट।
जी हाँ, चलिए अब हम बात करते हैं, ठीक है, केव्स इन वेस्टर्न इंडिया। तो पहले मैंने आपको ईस्टर्न इंडिया पढ़ा दिया, ये ये चारों केव पहले आजीविका के थे, बाद में इसमें यहाँ पे बुद्धिज्म का डोमिनेंस हो गया, ठीक है। और उसके बाद फिर आप देखेंगे वेस्टर्न इंडिया में, तो वेस्टर्न इंडिया में जो फेमस केव्स है उनके नाम मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले आप देखेंगे जो फेमस केव्स है उसमें कार्ले, ठीक है जी, जुन्नार, कन्हेरी, पीतलखोरा, अजंता, बेतसा, भाजा, ठीक है, कोंडने, नासिक, ठीक है। तो ये अभी मुझे मैपिंग पे चाहिए। आज एक आप ब्लैंक मैप बनाओगे, चाहे आपके पास होगा, आप अपने नोट्स में कहीं स्टिक करोगे और जितने केप्स मैंने बताए हैं सबकी लोकेशन इंटर करोगे, ठीक है, हाँ, सबकी लोकेशन इंटर करोगे। क्लियर है बेटा? हाँ, तो देखेंगे यहाँ पे बोला जाता है कि largest number of Buddhist caves जो थे वो हमेशा वेस्टर्न इंडिया में ही देखने को मिलेंगे, क्योंकि जो बराबर केव्स हैं वो भी आजीविका के लिए है मोस्टली। तो कहां पे देखने को मिलेंगे? वेस्टर्न इंडिया में, ठीक है। और ये जो केव्स होते थे दोनों टाइप में होते थे, चैत्य और बिहार। क्लियर है? चैत्य बिहार दोनों जगह देखने को मिलेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं कार्ले में। ये जो आपको पिक्चर दिख रही है, ठीक है, ये लार्जेस्ट चैत्य गृह है इंडिया का। अब आप देखो जो मैंने आपको पिक्चर में बताया था इनका आर्किटेक्चर क्या होता था, ये आर्किटेक्चर आधा गायब करके आपको बताया जा रहा है। ये देख रहे हैं पिलर, तो जैसे ये पिलर्स है ना बेटा, वैसे ये भी पिलर्स होते थे। आप यहां से इंटर करोगे और it look like the look look like the Kirtimukha horseshoe type, ठीक है, ये दिख रहा है आपको, ये ऐसा मेहराब टाइप का था। तो ऊपर की ओर ऐसे ये मेहराब टाइप का होगा, यहां से भी पिलर होंगे, दोनों साइड पिलर होंगे। और ये देखिए आपका स्टूपा, और स्टूपा के स्टूप के ऊपर सिंगल छत्र होता था, सिंगल छत्र। नॉर्मल आप स्तूप में देखेंगे तीन छत्र पाएंगे, बुद्धा धम्मा संघा, ठीक है, तीन छत्र पाएंगे, बुद्ध धम्म संघ, लेकिन वहां पे आपको सिंगल देखने को मिलेगा, ठीक है। एक और खास पॉइंट जिसपे पीवाईक्यू आया हुआ था, ये आपको दिख रहा है लायन पिलर, ये ऊपर शेर दिख रहे होंगे, ये पिलर दिख रहा होगा, ये चक्र भी है, ठीक है। तो ऐसे पिलर अगर चैत्य के बाहर आपको दिखेंगे तो दो ही हैं, एक कार्ले है और दूसरा कन्हेरी है। लिख लो कॉपी में, कार्ले और Kanheri, these are the two famous, Karle and Kanheri, these are the two famous, ठीक है, केप्स ऑफ एंशिएंट इंडिया, ठीक है, हाँ, जिनके सामने आपको क्या मिलेंगे, ठीक है, हाँ, lion pillars in front of them, ठीक है, क्लियर है, इन फ्रंट ऑफ देम, ठीक है, lion pillars was standing, is standing, अभी भी स्टैंड कर रहे हैं वहां पे।
ठीक है बेटा, जी हाँ। अब एक यहाँ पे खास बात देखो, अब यहाँ पे खास बात देखो, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, एक बहुत अच्छी बात आपको बताता हूँ ये पे ज्वाइन करके, ठीक है। ये कीर्तिमुख ऐसा बनाया जाता था, ठीक है, कीर्तिमुख कैसा बनाया जाता था, ऐसा। और क्योंकि हमारे यहाँ पे पिलर भी होते थे, ठीक है, इसलिए कीर्तिमुख का जो अपर साइज होता था वो कुछ ऐसा होता था। और आपने इस्लामिक आर्किटेक्चर में देखा होगा कुछ ऐसा, देखा है आपने इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर में? जी, तो इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर में इसे मेहराब कहते थे, ठीक है, हाँ मेहराब, क्लियर है। ये भी मेहराब ही है हमारे यहाँ, लेकिन हमारे यहाँ पिलर्स होते थे। तो नॉर्मली क्या होता है, मान लो बेटा, ठीक है, आपने दो पिलर बनाए, उसके ऊपर एक छत बना दी, तो क्या ग्रेविटी यहां पे बहुत ज्यादा होगी बताइए? और ये छत के नीचे गिरने के आसार आसार होंगे, वरना फिर आपको बीम बनानी पड़ेगी। इसलिए आप देखो छतों में बीम डाली जाती है, ठीक है। अगर ये छत है तो इसमें ऐसे करके बीम डाली जाएगी, एक बीम यहां, एक बीम यहां, और फिर इसके ऊपर छत डाली जाती है। बिना बीम के छत नहीं होगी, ठीक है। हमारे राजपूत स्टाइल में बीम डाली जाती थी, लेकिन हमारे बहुत पहले एंशिएंट टाइम में जब बीम वगैरह का कल्चर नहीं था तो वहां पे हम मेहराब बनाते थे, जस्ट लाइक that, बस ये ऊपर नुकेला पॉइंटेड नहीं होता था, ठीक है, हाँ पॉइंटेड नहीं होगा। और यही आर्किटेक्चर लोग यहां पे आए और यहां से लेकर गए पर्शियंस, ठीक है, और उन्होंने अपने इस आर्किटेक्चर को इंट्रोड्यूस किया कहां पे, आ, क्या कहते हैं उसको, कॉन्स्टेंटिनोपल, टर्की, इस्तानबुल, और वहां पे इसको इंट्रोड्यूस किया। फिर बाद में जब इस्लाम ने टर्की को जीता तो यही आर्किटेक्चर लेकर आ गए कहां पे, वो इंडिया, और इंडिया में आके इन्होंने मेहराब बनाया। तो बेसिकली जो ये मेहराब का कॉन्सेप्ट है, ये एंशिएंट कॉन्सेप्ट है जो हमारे चैत्य में आपको देखने को मिलेगा, चैत्य और बिहार में, ठीक है जी हाँ, क्योंकि आप ग्रेविटी को शिफ्ट करते हो। अब अगर आपने रूफ को ऐसा बना दिया तो ग्रेविटी कहां पे आ गई, एक इस साइड में आ गई, इस साइड में आ गई। आपने पॉइंटेड नहीं बनाया, अगर आप पॉइंटेड बना दो तो ग्रेविटी और भी बीच से कम हो जाएगी, ठीक है, जैसा कि यहां पे बनाया, क्योंकि यहां खंभे नहीं होते थे, पिलर्स नहीं होते थे, इसलिए इनके पॉइंटेड होते थे। हम पिलर्स देते थे इसलिए हमें पॉइंट की जरूरत नहीं होती थी, इतनी ग्रेविटी ये पिलर जो थे वो हैंडल कर लेते थे, ठीक है जी। तो इस हिसाब से आप देखेंगे तो हमारे यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ना, ये आ, ये देखिए, ये आपको दिख रहा होगा पिक्चर, आप जाएंगे घूमेंगे आपको खुद ही दिखेगा, ठीक है। ये जितना, ये सारा कॉन्सेप्ट यहीं का था जो बाद में इस्लामिक आर्किटेक्चर में घूम फिर के हमारे पास में रिटर्न हो गया, ठीक है जी हाँ। चलिए देखिए यहाँ पे अब देखा जाता है कि वेस्टर्न में ही सारे केप्स क्यों थे, आखिर सारे केप्स वेस्टर्न में ही क्यों डेवलप थे?
तो आइए थोड़ा सा एक इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो अगर नॉर्मली हम लोग ऐसे एक पिक्चर बना लेते हैं तो एंशिएंट इंडिया में हमारा, हमारा वेस्ट में ज्यादा टच था कि ईस्ट में? हमने देखा होगा कि हमारे जो साउथ नेशंस हैं ये ईस्ट में ज्यादा थे और जो हमारे नॉर्थ के नेशंस हैं ये वेस्ट में ज्यादा थे। थे कि नहीं थे बताएं? ये ईस्ट में थे, ये वेस्ट में थे। और आप देखेंगे Alexander the Great, Roman Empire, ठीक है, then Mughals came from which side? West side, ठीक है। Arabian trade was there, trade with the Arabians, ठीक है, क्लियर है। Europeans also came from the west side. East की हो तो केवल हमारे यहां से चोलाज वगैरह इन लोगों ने डोमिनेंस किया था, बाकी कोई डोमिनेंस था नहीं। क्यों? क्योंकि नॉर्थ इंडिया नहीं जा सकते थे, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा बड़े माउंटेन रेंजेस हैं, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, तो ये इनको यहां से कट कर देता था। लेकिन यहाँ पे बंगाल की खाड़ी और बे ऑफ बंगाल होने के कारण इनका टच होता था, इसलिए हमारे जितने भी ट्रेड होते थे अगर आप देखोगे तो इन रीजन में ज्यादा होते थे, जहां पे आज भी सूरत और गुजरात इसीलिए बहुत फेमस है, ठीक है, हाँ ठीक है। अब क्या मुगलों पे पायरेसी केस लेके चले जाएं। <laughs> अच्छा, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात बताता हूं, बहुत अच्छी बात है, आपने लिखा है तो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। हल्दी मालूम है? हल्दी, ठीक है, टर्मरिक पाउडर जो आप खाने में हमारे यहाँ यूज होता है, आपको मालूम है जो हल्दी, जो खड़ी हल्दी आती है मसालों में जिसको पीस के डाला जाता है, इन हल्दी को ब्रिटिश हमारे यहाँ से लेके जाते थे, ट्रेड करते थे, क्योंकि वो स्पाइसेस लेके जाते थे। आजादी के बाद में हमने 1961 में केस किया कि ये हल्दी हमारी है। 20 साल लग गए हमें ये प्रूव करने में कि हल्दी हमारी है, क्योंकि यहां से जो हल्दी लेके जाते थे उसको अपने नाम से बेचते थे पीस कर, ठीक है। यहां से खड़ी हल्दी ले जाए, उसका पाउडर बनाए, टर्मरिक पाउडर, और सेल करते थे अपनी ब्रांड वैल्यू बनाकर। तो हमें 20 साल, मैंने आपको पहले बताया, 20 साल लग गए हमें ये प्रूव करने में कि हमारी हल्दी है, ठीक है। तो अपने आर्किटेक्चर में तो आप कुछ भी कहिए पूरा ठीक है, जब आप बहुत पावरफुल होते हैं, आपकी डेमोक्रेसी और आपके लोग और गवर्नमेंट पावरफुल होती है तो फिर आपकी बात सुनी जाती है। आज ये समय है कि आज हम जिसको चाहे जिसको चाहे उसको अपना कर लें, ठीक है, हम नहीं सरकार। चलो, तो यहां पे अभी समझ में आया। तो सबसे ज्यादा क्या होते थे इन रीजन्स में? ट्रेड होते थे, और ये रीजन जो थे ये ट्रेड रूट पे थे, इसलिए इन रीजन में सबसे ज्यादा आपको क्या देखने को मिलेंगे? चैत्या देखने को मिलेंगे और बिहारा देखने को मिलेंगे। फिर एक कॉन्सेप्ट आता है कि सर चैत्य बिहार का लेना देना ट्रेड के साथ क्यों है? क्वेश्चन आएगा ना सर, ट्रेड के साथ क्यों है?
तो आइए इस क्वेश्चन के बारे में भी आंसर बता देता हूं आपको। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। ट्रेड कौन करेगा? वैश्य, ठीक है। हेल्प कौन करेगा? शूद्र। लेकिन ब्राह्मण क्षत्रिय कौन करेंगे? सरप्लस पे अधिकार करेंगे। बुद्धिज्म जैनिज्म राइज किया तो किनकी कंडीशन को सुधारने के लिए? वैश्य और शूद्र की, जिसमें जो वैश्य क्लास था वो ज्यादातर इन्फ्लुएंस हुआ बुद्धिज्म की ओर, क्योंकि काफी साधारण रिलीजन था और उनको, उनके पास पैसे थे लेकिन उनका एक स्टेटस डेवलप नहीं हो पा रहा था, समाज में बराबर की जगह नहीं मिल रही थी। वो जगह किसने दी? बुद्धिज्म ने। और खासकर बुद्धिज्म के आगे बढ़ने के लिए जो डोनेशंस लगे वो भी वैश्य ने दिए। तो वैश्य ने जब ट्रेड स्टार्ट किया सेकेंड अर्बनाइजेशन 600 बीसी जब बुद्धिज्म का डेवलपमेंट हुआ, तो बोला जाता है कि वैश्य ने सबसे ज्यादा डोनेशंस दिए थे इस मूवमेंट को चलाने के लिए, क्योंकि कोई भी मूवमेंट बिना डोनेशंस के नहीं चल पाएगा। तो वैश्य ने इसको सपोर्ट किया था कि वैश्य अपने स्टेटस को राइज करना चाहते थे। They have the money in their pocket but without any status. वो किसी के बराबर में बैठ नहीं सकते थे, पैसे तो खूब थे, इसलिए इन्होंने किसको सपोर्ट किया? बुद्धिज्म और जैनिज्म को। और खासकर अर्बन एरियाज में बुद्धिज्म को काफी प्रमोट किया। और उसी बुद्धिज्म के प्रमोशन के लिए इन्होंने चैत्य विहार बनाए। जब गौतम बुद्ध थे तभी, गौतम बुद्ध के जाने के बाद से स्टूपा का कॉन्सेप्ट आया, ठीक है। पहले एक मठ होता था, स्टूप मठ, ठीक है, जहां पे ये दर्शन करते, मतलब ध्यान लगाते थे, ऐसा होता था गौतम बुद्ध के टाइम में। बाद में उसी चैत्य में स्टूपा बनने लगा, जो आज के हमारे चैत्य उसमें स्तूप देखने को मिलेंगे। क्लियर है? हम्म, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको जी। और आपको मालूम है ट्रेड आएगा तो कैपिटलिज्म आएगा, ठीक है। और दुनिया को मालूम है कि कैपिटलिज्म आएगा तो ये किसकी डिमांड करेगा? स्किल की डिमांड करेगा। जिसके पास स्किल है वो साथ में आओ, जिसके पास स्किल नहीं है गो टू हेल। <laughs> ऐसा कुछ देखने को मिलेगा, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। जो कार्ले है ना, ये पुणे डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। संस्कृत में गुफा को लायना बोलते थे, लेना, सॉरी लेना, ठीक है, लेना शब्द से पुकारते थे। This caves in the Bhorghat hills, ये जो केव है ये भोरघाट में है। लिख लो, कार्ले केव अभी का लार्जेस्ट चैत्य गृह है, ठीक है, सबसे बड़ा चैत्य गृह है इंडिया में। और कार्ले केव के आगे लायन पिलर है, जो कि केवल कन्हेरी के आगे है और कार्ले के आगे है। और फिर लिखेंगे कार्ले पुणे डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। कार्ले को लेना नाम से पुकारा जाता है क्योंकि संस्कृत में गुफा को लेना कहा जाता है। क्लियर है। फिर एक और लिखेंगे, ये जो है ये भोरघाट हिल में है, ठीक है। और भोर घाट हिल में आप देखेंगे तो यहाँ पे तेरह चैत्य और तीन बिहार है। तो कार्ले में आपको कितने चैत्य दिखेंगे? थर्टीन, ठीक है। बिहार कितने दिखेंगे? तीन। तो chaitya are the most beautiful among all the caves, ठीक है, इन वेस्टर्न इंडिया। तो वेस्टर्न इंडिया में जितने केव्स उसमें इनका ये चैत्य काफी फेमस है, जिसकी फोटो आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी, ठीक है। It was cut Bhutpal Shreshthi, देखिए लिख लीजिए नाम, कार्ले को भूतपाल श्रेष्ठी ने बनवाया था सेकेंड सेंचुरी एडी में, ठीक है। ये सातवाहन के किंग थे, मतलब भूतपाल श्रेष्ठी ने बनवाया था सातवाहन किंग पुलामई सेकंड के टाइम में, सातवाहन किंग पुलामई सेकंड के टाइम में भूतपाल श्रेष्ठी के द्वारा कार्ले केव का निर्माण करवाया गया था, ठीक है। आपको एक यूनिक केव आपको यहां पे देखने को मिल रहा है। तो क्या हम कह सकते हैं कि सातवाहन ने बुद्धिज्म को प्रमोट किया था? जी हाँ। इसका एग्जाम्पल हमें अजंता भी दिखेगा, ठीक है, हाँ अजंता भी दिखेगा। चलो अजंता और एलोरा की बात करते हैं, ठीक है। क्या ये दो केव बहुत फेमस हैं? जी बेटा बहुत फेमस हैं, ठीक है। इन पे क्वेश्चन आने के चांसेस भी ज्यादा हैं, क्लियर है, क्वेश्चन आने के चांसेस भी ज्यादा हैं। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख पा रहा होगा, ठीक है, अगर विजिबल है तो दोनों साइड आप देखेंगे, एक साइड में अजंता के बारे में दिया हुआ है, ठीक है, और एक साइड में एलोरा के बारे में दिया। पहले इनके बीच में डिफरेंस देख लेते हैं। एक्चुअल में दोनों औरंगाबाद में, ठीक है, लेकिन आप देखेंगे ये औरंगाबाद के नॉर्थ वेस्ट रीजन में पड़ता है। कौन सा? एलोरा। अजंता औरंगाबाद के बिल्कुल करीब में है, ठीक है। अजंता केव को सेकेंड सेंचुरी से सिक्स्थ सेंचुरी के बीच में डेवलप किया गया और एलोरा केव को डेवलप किया गया सिक्स्थ सेंचुरी एडी से टेंथ सेंचुरी एडी। तो आप मुझे बताएंगे ओल्ड कौन से होंगे? ओल्ड होगा ये, ठीक है, ओल्डर, ठीक है, और ये न्यू है। अगर दोनों दोनों में कंपेयर करो तो यू न्यू, ये न्यू है और ये ओल्डर है, क्योंकि इसका जो डेवलपमेंट था वो सेकेंड सेंचुरी बीसी से सिक्स्थ सेंचुरी एडी के बीच में था, ठीक है, हाँ ठीक है जी। उसके बाद देखेंगे अजंता में टोटल थर्टी केव है। बेसिकली बच्चों जो ट्वेंटी नाइन है उनको कंसीडर किया जाता है क्योंकि जो एक केव है वो इनकम्प्लीट है, तो टोटल थर्टी है। सम टाइम कुछ लोग थर्टी माइनस वन मानते हैं और ट्वेंटी वन मान ट्वेंटी नाइन मानते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो एक है ना ये इनकम्प्लीट है इसलिए, ठीक है। और देखेंगे इसमें चार चैत्य हैं और बाकी सब बिहार हैं। तो अजंता में कितने चैत्य हुए? चार। बिहार कितने हुए? तो आप ट्वेंटी नाइन कंसीडर करके चलो तो ट्वेंटी फाइव बिहार हुए, क्योंकि एक तो इनकम्प्लीट है।
ठीक है, एक तो इनकम्प्लीट है। अब आते हैं एलोरा में। एलोरा में हंड्रेड केव्स हैं, सौ केव्स हैं, जिसमें thirty four open for the public, चौंतीस पब्लिक के लिए ओपन है, ठीक है, caves and dedicated to Hinduism. और किसको डेडिकेट किया गया है? हिंदू धर्म को। क्लियर है, हिंदू धर्म को डेडिकेट किया गया है, ठीक है, dedicated to Hinduism are more followed by the Buddhist cave, ठीक है। तो याद रखेंगे यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे तीनों मिलेंगे, यहाँ पे हिंदुइज्म, बुद्धिज्म और जैनिज्म, ठीक है, और यहाँ पे केवल बुद्धिज्म देखने को मिलेगा। क्या? बुद्धिज्म। सौ केव्स हैं जिसमें थर्टी फोर जो है वो केवल ओपन है। तो आप इसमें अगर नंबर आपसे पूछे तो ये थर्टी फोर है और यहाँ पे ट्वेंटी नाइन, थर्टी मत लिखिएगा, ट्वेंटी नाइन और थर्टी फोर, ठीक है जी। अब आगे देखेंगे केव्स टेन जो था is the only chaitya while rest are the vihara. तो दस केव जो हैं, ठीक है, वो चैत्य हैं और बाकी सभी क्या हैं? बिहार है। तो दस यहाँ पे चैत्य है तो बचे कितने? ट्वेंटी फोर बिहार होंगे, ठीक है, हाँ। और यहाँ पे चार चैत्य हैं तो पच्चीस बाकी क्या है? बिहार है, ठीक है। तो अगर कंपैरिजन करोगे तो नहीं पूछेगा क्योंकि इकोनॉमी का पेपर नहीं है कि डब्ल्यू पी आई सी पी आई में वेटेज कहाँ पे है। <laughs> art and culture है तो इसमें कंपेयर करने को नहीं पूछेगा किसमें बिहार ज्यादा है और किसमें कम है, लेकिन फिर भी आपको मालूम होना चाहिए। यूपीएससी की तैयारी करो तो अगर चल रहे हो तो कितनी सीढ़ियां चढ़ी ये मालूम होना चाहिए, ये नहीं कि पूछेगा, ये कि आपका ध्यान है कि नहीं है, ठीक है। हम्म, अब देखो यहाँ पे अजंता केव में ये पूरे केव्स बुद्धिज्म को हैं, लेकिन यहाँ पे आपको हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म तीनों देखने को मिलेंगे। अजंता केव का डेवलपमेंट सातवाहन, वकाटक और चालुक्य के टाइम में हुआ था, ठीक है। और एलोरा केव का डेवलपमेंट राष्ट्रकूटा, कलचुरीज और चालुक्य के टाइम में हुआ था और यादवों ने, ठीक है, यादवाज ने भी इसका डेवलपमेंट किया था, ठीक है। आप देखेंगे इसका जो पहला डेवलपमेंट था वो सेकेंड बीसी से फर्स्ट सेंचुरी बीसी तक हुआ, जिसे हीनयान फेज कहते हैं, ठीक है। तो अब मुझे आप बताओ, हीनयान मतलब गौतम बुद्ध को जो लोग भगवान नहीं मानते थे, क्या हीनयान वाले गौतम बुद्ध की सिंबल से वर्शिप करते थे? सिंबल वर्शिप करते थे? जी हाँ। तो आपको जो भी जो भी अजंता के ओल्डेस्ट केव्स हैं, they belong from the Hinayana phase, और दैट्स वाई वहां पे सिंबल वर्शिप होगा। आपको गौतम बुद्ध की आइडल नहीं देखने को मिलेगी, ना पेंटिंग ना स्कल्पचर, सिंबल वर्शिप होगा।
ठीक है जी। और फिफ्थ और सिक्स्थ सेंचुरी एडी के टाइम में जो डेवलप किए गए वो महायान फेज थे। तो महायान ने गौतम बुद्ध की आइडल वर्शिप शुरू कर दी थी। तो यहां पे आपको उनकी मूर्ति, इनके फेस दिखेंगे। तो अगर कभी ऐसा क्वेश्चन पूछ ले कि आप अजंता गए हैं घूमने, जैसा कि मैं आपको लॉन्ग क्वेश्चन पूछता हूं, ठीक है, और आपने देखा कि बहुत ही सुंदर केव है जो सिंबल से सजाया गया है, अब उससे रिगार्डिंग बहुत सारे क्वेश्चन पूछ लेंगे, ठीक है, तो उसमें फिर आपको आंसर देना पड़ेगा किसके टाइम में। तो जो सबसे पहले हीनयान के टाइम में था वो सातवाहना के टाइम में डेवलप हुए थे, और बाकी जो फिफ्थ और सिक्स्थ सेंचुरी एडी में हुए थे ये वकाटक और चालुक्य के टाइम में हुए थे, ठीक है। नोट डाउन कर लो, हीनयान वाले सातवाहन और महायान फेज वकाटक और चालुक्य के टाइम में। अब देखो एलोरा में तीन फेज आते हैं। सबसे पहला फेज आता है इनका 550 टू 600 हिंदू फेज, ठीक है। ऐसा क्यों बेटा? ऐसा इसलिए कि just because of the Gupta empire, Gupta empire revival of Brahmanism in India, ठीक है। देन पालाज, राष्ट्रकूटाज, तो 600 से 730 में बुद्धिस्ट, एक बार फिर से बुद्धिस्ट अपनी पीक पे, खत्म होने के पहले जब बुद्धिस्ट अपनी पीक पे था तब एलोरा में बुद्धिस्ट फेज में कुछ केव्स बनाए गए थे, ठीक है, क्योंकि बुद्धिज्म आखिरी बार अपनी पीक पे उठेगा इस टाइम, राष्ट्रकूटा के टाइम में, फिर बुद्धिज्म जो है भारत से धीरे धीरे क्या हो जाएगा, डिक्लाइन हो जाएगा, ठीक है जी हाँ। इसके बाद देखेंगे 730 से 950 एडी हिंदू एंड जैन फेज, ठीक है। अब यहां पे हिंदू और जैन फेज दोनों देखने को मिलते हैं 730 से 950 एडी के बीच में, क्लियर है। तो जैन फेज सबसे बाद में, उसमें भी हिंदू का इंपैक्ट मिलेगा just because of the Kailash temple, ठीक है, कैलाश टेम्पल की वजह से। समझ में आया यहां तक जी। यहां पे आप देखेंगे अजंता केव की खासियत क्या है, इनकी पेंटिंग बहुत खासियत है, आर्किटेक्चर बहुत फेमस है, स्कल्पचर बहुत फेमस है। और यहां पे केवल दो चीजें बहुत फेमस है, आर्किटेक्चर और स्कल्पचर। और आर्किटेक्चर स्कल्पचर में सबसे बेटर एग्जांपल है कैलाशनाथ टेम्पल का। आप गूगल करके देखना कितना बेहतरीन, कितना सुंदर कैलाशनाथ टेम्पल मिला है, मतलब बना हुआ है। तो जरा मुझे बताओगे आप कि अजंता और एलोरा में सबसे बड़ा जो अंतर है वो क्या देखने को मिला आपको? अजंता और एलोरा में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या देखने को मिला बताइए, ठीक है। सबसे बड़ा डिफरेंस देखने को मिला रिलीजन का, ठीक है, हाँ, क्योंकि जो अजंता था ये टोटली बुद्धिज्म को डोमिनेट कर रहा है, मतलब यहां पे बुद्धिज्म डोमिनेट कर रहा है, दूसरे रिलीजन की कोई डेवलपमेंट नहीं है। क्यों? क्योंकि अजंता उस टाइम पीरियड में बना जब बुद्धिज्म अपने पीक पे था और ब्राह्मणिज्म कहीं खो सा गया था, ठीक है, हाँ।
क्लियर है? और एलोरा जो है, ठीक है, इसमें तीन टाइम में डेवलपमेंट हुए हैं। कई सौ छेनी जो होती है ना, जिससे वो हथौड़ी मारते हैं, बोला जाता है कई लाख। और बोला जाता है, ये भी बोला जाता है कि जब ये टेंपल बन रहे थे तो सभी अपने अपने धर्म के टेंपल बनाते थे, साथ में खाना खाते थे। इतना रिलीजियस टॉलरेंस की पूछिए मत। ऐसा नहीं कि एक बार बन गया तो दोबारा नहीं, उसकी मरम्मत होती थी। तो दूसरे राजा जो बनवाते थे दूसरे धर्म के टेंपल, तो बाकी टेंपल की मरम्मत भी करवाते थे। इसीलिए आपको एक दूसरे में थोड़ा बहुत एक दूसरे के कल्चर का इन्फ्लुएंस भी देखने को मिलेगा। वो मैं जब अभी एलोरा पढ़ाऊंगा ना तब आपको क्लियर होगा, ठीक है जी हाँ। तो ये चीज बताती है कि अजंता, ये बताती है फिलोसफी, अजंता की फिलोसफी ये है कि एक ऐसा समय था हमारे एंशिएंट इंडिया में जब बुद्धिज्म अपने पीक पे था, बहुत डोमिनेट था, उसके सामने कोई रिलीजन नहीं था, बिल्कुल इनिशियल लेवल पे, ठीक है, बीसी और एडी के ट्रांजिशन के टाइम में। और फिर बोला जाता है जैसे जैसे समय बीता तो एलोरा से यह पता चलता है कि हिंदुइज्म फिर से रिवाइव हो गया, ठीक है। और यह भी पता चलता है कि एंशिएंट में जैनिज्म को लेकर बहुत डेवलपमेंट नहीं था, जैनिज्म बहुत लेट में अपने आप को राइज करके लेकर आया है, ठीक है। एक चीज और पता चलती है कि आर्किटेक्चर का डेवलपमेंट सबसे पहले बुद्धिज्म में हुआ और फिर उसकी नकल हिंदुइज्म में हुई, टेम्पल आर्किटेक्चर गुप्ता पीरियड, ठीक है, हाँ, टेम्पल आर्किटेक्चर गुप्ता पीरियड, ये कहते हैं, इसे कहते हैं फिलोसफी। ये ना बोल के भी बहुत कुछ बोलते हैं, ये समझ में आ रहा है, ये आर्किटेक्चर बहुत कुछ बोलते हैं। आप इनके डेट टाइम पीरियड को पढ़ोगे तो आपको बहुत सारी चीजें नई नई पता चलेंगी। तो चलिए मैं आपको ना कुछ पॉइंट और पढ़ा देता हूं सारनाथ के बारे में, क्योंकि समय ज्यादा हो रहा है तो आज अजंता हो नहीं पाएगा। वैसे मैं अगला अजंता ही पढ़ाना था लेकिन हो नहीं पाएगा। ये अजंता एलोरा कल पढ़ाऊंगा, स्तूपा भी कल पढ़ाऊंगा। आज मैं सबसे पहले सारनाथ के बारे में जो मैंने आपसे वादा किया था एक, ठीक है, वो मैं पूरा करता हूं। तो सबसे पहले आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा अबाउट सारनाथ, ठीक है। प्रीलिम्स क्वेश्चन क्या आ सकते हैं सारनाथ से, मोस्ट एक्सपेक्टेड, ठीक है, एमसीक्यूज, ठीक है, कहां से बच्चों, सारनाथ से। अभी बहुत न्यूज में है, ठीक है, हाँ, लास्ट दो सालों में बहुत न्यूज में था, ठीक है, खासकर वो सिनौली के बाद में, सिनौली के बाद में सारे आर्किटेक्चरल साइट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कौन सा क्वेश्चन यहां से आ सकता है इसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं, ठीक है बेटा जी। तो एक बार फिर से बताएं, वॉइस क्लियर है तभी समझ में आएगा। वॉइस क्लियर है सभी को?
ठीक है जी। तो सबसे पहली बात कि आपने देखा होगा कि सारनाथ में एक आ, क्या कहते हैं उसको, व्हाट डियर पार्क सुना है आपने बच्चों? सारनाथ में डियर पार्क, ठीक है जी। आपने अगर सारनाथ में डियर पार्क सुना होगा, ठीक है, तो डियर पार्क का नाम क्या है? ठीक है जी बेटा, बिल्कुल चाइनीज मिनिस्टर आए थे, बिल्कुल सही कह रहे हो आप, वो इसके इसको लेकर भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो याद रखेंगे सारनाथ को, सारनाथ को, ठीक है, आ, ये वाला कलर विजिबल है, हाँ होगा ही, ठीक है। मृग दवा मतलब डियर पार्क की वजह से इसे मृग दवा इसका पुराना नाम है, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, जो डियर पार्क है वो मृग दवा है, ठीक है। तो Sarnath had been referred as Mrigadeva, ठीक है, मृगदेव मतलब डियर पार्क, ठीक है, हाँ। और इसके अलावा सारनाथ को इसी पटाना भी बोलते थे, ठीक है, क्लियर है, हाँ। इसी आ, क्या कहते थे उसको, इसी पटाना, ठीक है। सेकंड सारनाथ को एक और नाम दिया जाता था, ठीक है, इसी पटाना, ठीक है। इसी पटाना मतलब सॉरी पाटाना, ठीक है। इसका मतलब, इसका मतलब ये था कि प्लेस वेयर, ठीक है, where human fell to earth, ठीक है, क्लियर है, या फिर मैन फेल टू अर्थ, ठीक है, क्लियर है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, इसी पटाना, ठीक है, हाँ, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। आ, एक सेकेंड, आपको भी लगा होगा कि नए नए नाम कहाँ से ढूंढ लाते हैं आप, तो अब क्या करें, थोड़ा इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, ठीक है। इसी पटाना, पटाना, ठीक है, हाँ, ठीक है, हाँ। सारनाथ में चार पिलर अशोक के हो तो बहुत बेसिक चीज है, ठीक है। क्या ये आ, दा, आ, क्या कहते हैं, लॉर्ड बुद्धा ने यहाँ पे डिलीवर किया था सरमन, पहला सरमन दिया था, सबको मालूम है, धर्म चक्र परिवर्तन मालूम है। लेकिन एक और चीज खास इंपॉर्टेंट, यहाँ पे धर्म चक्र परिवर्तन जब दिया था तो धर्म चक्र स्तूपा बनाया गया, जिसे धमेक स्तूपा कहते हैं, ठीक है। तो थर्ड यहाँ की सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है कि यहाँ पे धमेक स्तूपा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ था, धर्म चक्र परिवर्तन, मतलब पहला सरमन दिया गया था। ठीक है, समझ में आया जी। तो धमेक स्तूपा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। धमेक स्तूपा के अलावा और कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, जो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, तो लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपको मालूम भी होना चाहिए। आ, क्या कहते हैं, मुलगंध कुटी, ठीक है, हाँ, मुलगंध कुटी बिहारा, ठीक है। तो बिहार पे अगर क्वेश्चन आ सकता है तो एक ये आ सकता है, ठीक है, हम्म, मुलगंध कुटी बिहारा। अब अगर आपसे कभी कोई पूछे कि मुलगंध कुटी बिहारा कहाँ है, तो ये वो प्लेस है जब गौतम बुद्ध गए थे सारनाथ, तो जहां पे उन्होंने रेजिडेंट मतलब रेजिडेंशियल पर्पज के लिए जिस जगह को यूज किया था उसी का नाम है मुलगंध कुटी बिहारा। तो अगर क्वेश्चन पूछे मुलगंध कुटी बिहार तो आपको आंसर देना पड़ेगा, ठीक है, ये वो प्लेस है, ठीक है, याद रखेंगे, this is the place where Lord Buddha lived when he visited Sarnath, ठीक है, इतना समझ में आया, ठीक है, बुद्धा लिव्ड, ठीक है, हाँ, बुद्धा लिव्ड, लिख लो, लिख लो, फिर मैं आगे चेंज कर रहा हूं। फिर आपको मालूम होगा ना बोधि ट्री एक, ठीक है, आ, ये नीचे लिख देता हूं, फिफ्थ बोधि ट्री, ठीक है, गया का बोधि ट्री तो बहुत फेमस है, लेकिन कोई एक खास बात बता सकते हो आप मुझे? कोई एक खास बात अगर आप मुझे बता पाओ, ठीक है, ठीक है, अभी मैं बताता हूं उसको। बेटा ये जो मैन फेल टू अर्थ है ना, इसको ऐसा कर लो, holy man fell to earth, मतलब भगवान बुद्ध, ठीक है, जब ज्ञान प्राप्त करके जिस धरती को पावन करते सबसे पहले वो Sarnath, holy man fell to earth, ठीक है। हाँ, बोधि ट्री की खास बात बताएं, ठीक है, ये जो आपको मालूम है ये मुलगंध कुटी बिहार, यहीं पे एक बोधि ट्री लगाया गया है सारनाथ में, ठीक है, क्लियर है। अरे जितनी बार बोधि ट्री कटा वो गया वाला है, यहां का बोधि ट्री बताएं, ठीक है, यहां का बोधि ट्री बताएं, ठीक है, श्रीलंका में अनुराधापुरम है, ठीक है, तो श्रीलंका में जो अनुराधापुरम है वहां पे एक बोधि ट्री है जिसे कहते हैं श्री महाबोधि ट्री, ठीक है, श्री महाबोधि ट्री अनुराधापुरम श्रीलंका, ठीक है, अनुराधापुरम श्रीलंका, वहां की बोधि ट्री की ब्रांच, ठीक है, हाँ ये हमारे इंडियन श्रीलंका रिलेशंस पे भी है, ठीक है। अनुराधापुरम श्रीलंका का जो महाबोधि ट्री है उसी की ब्रांच को लाकर यहाँ पे जो सारनाथ में बोधि ट्री है उसको स्टैब्लिश किया गया है, ठीक है जी। क्लियर हुआ? बताएं। ठीक है, अब आगे चलते हैं। अब एक लास्ट पॉइंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या हम सारनाथ में जैनिज्म कुछ देख सकते हैं? कहीं से भी सारनाथ को जैनिज्म से कोरिलेट कर सकते हैं? हम सारनाथ को जैनिज्म से कोरिलेट कर सकते हैं कहीं से भी? कोई एग्जाम्पल? यहाँ पे अशोक पिलर पिलर है, वहां से चक्र लिया गया था, ये सब तो आपको मालूम है, जो नहीं मालूम है वो लिखवा रहा हूं, बताइए। नहीं बताएंगे? चलो मैं बता देता हूं, ठीक है। सारनाथ एक ऐसा प्लेस है जो जितना इंपॉर्टेंट बुद्धिज्म में है उतना इंपॉर्टेंट जैनिज्म में भी है, क्योंकि जैन के इलेवेंथ तीर्थंकर, इलेवेंथ तीर्थंकर, ठीक है, हाँ, श्रेयांसनाथ, ठीक है, उनका ये बर्थ प्लेस है, ठीक है। तो जैन के ग्यारहवें तीर्थंकर, ठीक है, और गौतम बुद्ध ने उपदेश दिया, इन दोनों को मिलाकर इसी पटाना मतलब होली मैन फेल्ट वर्थ का नाम भी इसको दिया जाता है, ठीक है जी। तो इस प्रकार से आप देखेंगे ये चार पांच पॉइंट आपके बुद्धिज्म के, वो एक पॉइंट जैनिज्म का, ये सभी सारनाथ से लेकर इंपॉर्टेंट है जो पूछे जा सकते हैं, क्योंकि Ashokan Pillars और नेशनल एम्बलम तो बहुत पुराना हो गया। अब अगर क्वेश्चन आएंगे ना तो इस वाले सेक्शन से आ सकते हैं, क्योंकि ये करंट में थी साइट, तो मैंने इसके वो टाइप वो क्वेश्चन बता दी जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। क्लियर है?
हाँ, तो ये पॉइंट आपका क्लियर हो गया। तो बस आज के सेशन में हम लोग यहीं तक रखेंगे। अजंता के बारे में कल मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ में इन डिटेल। ये नोट्स आपको अभी मेरे Telegram channel Deepak sir UPSC पे डाउन मिल जाएगी, ठीक है। हाँ, और कोड यूज करें DEEPAK1 for getting subscribe Unacademy, ठीक है। और Subscription के लिए कोड यूज करें और लेक्चर को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this session. Bye bye, take care, enjoy your day, ठीक है। Good night, sweet dream. Clear है, इसके आगे मैं डिस्कस करूंगा, डोंट वरी। आज थोड़ा सा पहला लेक्चर था बुद्धिज्म का, कल करता हूं मैं, ठीक है। और कल मैं बुद्धिज्म का पूरा पोर्शन स्तूपा और, अ, ज-, क्या कहते हैं अजंता एलोरा फिनिश करूंगा। एलोरा यहाँ पे ज्यादा नहीं पढ़ना है, अजंता पढ़ना है, स्तूप पढ़ना है, तो मैं कल फिनिश करूंगा, ठीक है। Thank you so much, uh, for watching this session. Bye bye, take care, good night, sweet dream. सबा खैर।